पांच टिप्स एंड ट्रिक्स बताने वाली हूँ Diabetes कैसे क्योर करें 45 डेज़ में। होम रेमेडी है, एक रेसिपी भी बताऊंगी और स्किन और हेयर के लिए कैसे अच्छा है मैं हर हर video में बताती जा रही हूँ कि आपके स्किन हेयर के लिए भी क्या क्या अच्छा है, आपके वेट लॉस के लिए भी क्या क्या अच्छा है और बीमारियों पे भी कैसे काम करेगा और साथ में मेरे प्रोडक्ट भी। मैं सबको इसलिए शामिल करने लगी हूँ अपने video के अंदर कि एक साथ में अगर कोई आप video देखते हैं तो उसमें आपको बहुत सारी चीज़ें मिल जाए, लेकिन उस video का जो नाम है उसमें हम उसको ज़्यादा वैल्यू देंगे। जैसे Diabetes की video है तो हम Diabetes को आज ज़्यादा वैल्यू देंगे, बाकी सारी चीज़ों को कम वैल्यू देंगे। लेकिन अगर दूसरी चीज़ की video होगी तो जिस जिस टॉपिक की होगी तो हम उसको लेके चलेंगे। तो मेरा video अच्छा होने वाला है, मज़ेदार होने वाला है, आपको पता है। तो video को शुरू होने से पहले ही लाइक कर ले जो मेरे ओल्ड फॉलोअर्स हैं, सब्सक्राइबर्स हैं, लाइन फैमिलीज हैं, और जो नए हैं पूरा video देख लो, आपको लॉजिकल लगे कि चैनल को सब्सक्राइब करना चाहिए या लाइक करना चाहिए तब आप कीजिए, ऐसे ही मत सब्सक्राइब करना, और अच्छा लगे तो ज़रूर करना, ठीक है। तो मैं अपना इंट्रोडक्शन दे दूँ। हाय एवरीवन, मैं हूँ Dr Shalini और मैं हूँ एक नेचुरोपैथ, सुंदर नेचुरोपैथ। आजकल मुझे बहुत लोगों ने घमंडी बना दिया है तारीफ करके, ठीक है। तो मैं मैं हूँ एक naturopath, M D P H D naturopathy, Chinese medicine, Bach flower remedy और क्रिस्टल हीलिंग पे भी मैंने किया हुआ है, विटामिन एंड सप्लीमेंट पे भी पीएचडी किया हुआ, पांच सब्जेक्ट पे किया हुआ, छठे पे कर रही हूँ क्वांटम फिजिक्स, जो कि एक एनर्जी से रिलेटेड सब्जेक्ट है, जो कि मैं स्पिरिचुअल चैनल पे एनर्जी की जब बातें करती हूँ, स्पिरिचुअलिटी की नहीं, भगवान की नहीं, एनर्जी की बातें करती हूँ तो उसको यूज़ करती हूँ, ठीक है। तो आते हैं ट्रीटमेंट पे, लेकिन उससे पहले कल बहुत सारे क्वेश्चंस जो आ गए हैं वो मैं बता दूँ। कई लोग मेरे लिपस्टिक को लेके वो रहते हैं कि मैम आप अपने लिप्स पे टंग बहुत फेरते हैं, उसके बाद भी आपकी लिपस्टिक जाती नहीं। ये मैं करती रहती हूँ पूरे टाइम, तो ये क्या है, ठीक है। तो बहुत लोगों में रेगुलर बताती रहती हूँ कि ये क्या है, फिर भी मैं दिखा देती हूँ, ठीक है। मैंने बहुत सारे वो खरीदे, ये इस तरह का होता है, ट्रांसपेरेंट में भी आता है, ग्रीन में भी आता है, ठीक है। ये टेम्परेचर लिपस्टिक कहलाती है, ठीक है। अमेज़न से अगर लोगे तो डेढ़ सौ रुपये से ढाई सौ के बीच में आएगा। मैंने लैक्मे की भी खरीदी हुई है, लेकिन सब ये बेबी पिंक देता है, इतना डार्क नहीं देता, video बनाने लायक नहीं देता, ये सब बेबी पिंक देता है जो ऑफिस जाते समय जितने भी है, जितने भी बहुत सारे हैं मेरे पास, लेकिन मैंने मेरे मेरा जो ऑल टाइम फेवरेट है वो ये है। ये मैंने दस रुपये में खरीदा था, ठीक है। मेन कलर इसका ग्रीन होता है, अब मरून हो गया टेम्परेचर से, लेकिन अभी भी धानी कलर का, इस कलर का है, लेकिन पहले जब मैंने लिया था तो ये बिल्कुल ग्रीन था, ठीक है। ये अभी भी बहुत बाकी है, सालों चलेगा। <laughs> इससे बिल्कुल ऐसा हो जाता है, ठीक है। जितना ज़्यादा आपका होंठ गर्म रहेगा उतना हो जाएगा। तो सॉल्यूशन बता दिया, बार बार नहीं पूछना कि क्या है। ये टेन रुपीज़ का था, बाकी अमेज़न में महंगा देता है ना, कि अमेज़न वाले सौ रुपया तो अमेज़न वाले रख लेते होंगे डेढ़ सौ में, अमेज़न बहुत पैसा लेती है ना, तो वो महंगा होता है अमेज़न से, ठीक है। लेकिन वो बेबी पिंक है, यही है जो इतना डार्क है, ठीक है। लेकिन कोई भी लगाओगे तो उस पर जितना भी टंग फेरो वो गर्मी से लाल ही होगा, मतलब इसीलिए मैं लिपस्टिक नहीं है ना, एक्चुअली लिप कलर टाइप का कुछ है, तो इसीलिए मैं ऐसा करती रहती हूँ तो लिपस्टिक जाती नहीं। जो आपका क्वेश्चन था, चलो Diabetes पे आते हैं, बहुत डिस्टर्ब करते हो। Diabetes जो होता है वो पता है कि क्यों होता है और हो जाता है। वाह, मैं क्या डॉक्टर हूँ, ठीक है। तो आते हैं आगे। Diabetes अक्सर इंसुलिन के स्पाइक होने से होता है। जो बेसिक कॉज होता है, इंसुलिन अगर बैलेंस नहीं हो रहा है, आ रहा है नहीं आ रहा है, तो ऐसे में Diabetes कॉज करती है। लेकिन डायबिटिक जो होती है, आप लोग मानते हैं कि वो ऊपर से पूर्वजों से आती है, लेकिन वो एक संकेत आते हैं, जरूरी नहीं। अगर उस डेफिशिएंसी पे आप काम कर ले, जो आपके हेरिडिटरी प्रॉब्लम जिसको कहते हैं कि पूर्वजों से आपके दादी को था या माँ को था या पापा को था तो आपको हो जाएगा, नहीं, डेफिशिएंसी आपको वो वाली रहती है, चाहे वो शुगर मेटाबॉलिक रेट कम हो या ऐसी कुछ रहती है जो convert in long run convert आपको Diabetes में हो जाती है। तो क्यों ना मैं, मैं मेरे ट्रीटमेंट में हेरिडिटरी को मैं जगह नहीं देती हूँ, ठीक है। मेरा ये कहना है कि हेरिडिटरी डेफिशिएंसी हो सकती है, बीमारी नहीं। समझ रहे हो इस बात को? अगर आप कॉज पे काम कर लेंगे तो वो हेरिडिटरी चीज़ है, स्लीपिंग मोड में रहेगी या होगी नहीं, अगर हो गई तो स्लीपिंग मोड में रहेगी, ठीक है। तो हम उस पर बात कर रहे हैं। तो मैं अपने लाइव चैट में ट्रीटमेंट आए दिन बताते रहती हूँ, लेकिन यहाँ पर आ, मैं आपको डायरेक्ट ट्रीटमेंट बता रही हूँ। ये मैं डेट्स वाला फॉर्मूला सबसे पहले बताऊंगी, क्योंकि कई लोग लाइव चैट तीन घंटे का नहीं देखते हैं, लेकिन मैं चाहती हूँ कि ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को रिजल्ट मिले। तो सबसे पहले डेट्स का फॉर्मूला बताऊंगी, जो कि बहुत लोग कर रहे हैं, उनको बहुत अच्छा रिजल्ट है। ऑलरेडी लाइव चैट में मैं बहुत बता चुकी, लेकिन आप जो नए व्यूअर है उसको शायद पता ना हो कि ये डेट वाला फॉर्मूला क्या है। तो हम आते हैं डेट वाले फॉर्मूले पे। सुबह जब आप जाते हैं लैट्रिन, लैट्रिन जाने के बाद जब आप लौटते हैं तो एक सेकंड भी आप वेस्ट नहीं करेंगे। आप कटोरी में एक स्टिकी डेट, इतना जो 15 से 25 ग्राम के करीब का होगा या 20 ग्राम के करीब का होगा। अब डेट की अपनी अपनी वैरायटी होती है, उसकी स्टिकीनेस पे बेस्ड होगा, जितना ज़्यादा स्टिकी होगा उतना कम लेना है, ठीक है। तो मान लीजिए बहुत मीठा है, क्योंकि अलग अलग क्वालिटी का डेट्स आता है, ठीक है, तो बहुत मीठा है अगर, तो आप वो डेट क्वांटिटी जो आप रखेंगे पंद्रह ग्राम रखेंगे विदाउट सीड। अब क्वेश्चन हो सकता है आपके दिमाग में, मैम उसमें सीड भी होता है, विदाउट सीड का ग्राम बता रहे, ठीक है। पहला निवाला वही लेना है जब आप लैट्रिन करके आते हैं। अगर आपको कॉन्स्टिपेशन की प्रॉब्लम है तो वो डेट सुबह सुबह खाते रहोगे तो एक दिन वो मिट ही जाएगी, क्योंकि डेट से भारी से भारी कॉन्स्टिपेशन जाती है, ठीक है। लेकिन शुरुआत में अगर आपको कॉन्स्टिपेशन की प्रॉब्लम है, ये फॉर्मूला मैम सुबह तो लैट्रिन जाते ही नहीं, तो जब पूरा यूरिन पास कर लेते हो तो पास उसको पहले कटोरी में रख के जाओ और बात नहीं करनी ना ऑफिस की ना घर की, किसी की बात नहीं, फर्स्ट चीज वही लेना। क्यों? हम इंसुलिन रेगुलेट करने की कोशिश कर रहे हैं। आप पेट में इंजेक्शन ले रहे हो, आप हाथ में इंजेक्शन ले रहे हो, चार सौ से जूझ रहे हो Diabetes में, ठीक है। अब यहीं पे आ जाते हैं जिनको Diabetes और Thyroid दोनों, क्योंकि मैंने क्या बताया है, Thyroid supportive भी, कई लोगों को Diabetes के साथ Thyroid भी होता है। मैम क्या करूं, Thyroid का अलग ट्रीटमेंट करूं, इसका अलग करूं?
नारियल का तेल जो होता है ना, आपको पता है कि Thyroid के लिए बहुत अच्छा होता है, लेकिन बहुत लोगों के लिए बहुत मुसीबत है उसको खाना, ठीक है। नारियल का तेल खाना एक्स्ट्रा वर्जिन जो होता है, जो घर में भी निकाल सकते हो, यूट्यूब पर बड़े अच्छे अच्छे video घर में नारियल तेल कैसे निकाले, Thyroid में वो सबसे ज़्यादा असर करता है। मेरे पास ऐसा कैमरा पर्सन नहीं है, एडिटिंग सिस्टम नहीं है कि मैं आपको वो करके दिखाऊं, लेकिन बहुत ईजी फार्मूला होता है, ठीक है। तो अगर घर में बना लेते हो तो ठीक है, नहीं घर में बनाते हो तो ऑनलाइन भी बहुत अच्छे मिल जाते हैं। नारियल तेल लीजिए पाँच ग्राम के करीब, ए, आ, मतलब प्लेन टीस्पून, वन टीस्पून चाय वाली चम्मच है, छोटी चम्मच होती है, उसे पाँच ग्राम लेना है, उसी कटोरी में डेट्स के साथ रखना, डेट्स के साथ उसको खाना है, ठीक है। लेकिन नारियल का तेल डेली नहीं खाना है, एक दिन आपको देसी घी उतनी खानी है, बिलीव मी इतना टेस्टी लगता है ना कि क्या बताऊं, बीमारी ना भी हो तो खा जाऊं। देसी घी के साथ खाना एक दिन डेट्स और एक दिन आपको नारियल तेल के साथ खाना। अच्छा, आपको Thyroid नहीं, मैम हम भी खाना चाहते हैं मजेदार, हमको diabetes है, मक्खन होता है ना अमूल वाला, उसको पाँच ग्राम ले लो, diabetes वालों के लिए बता रही हूँ, और उसके साथ खाओ, उसमें हल्का सा सॉल्ट होता है, इसमें ये मीठा होता है, उसके साथ बड़ा मस्त लगता है, ठीक है, बड़ा मजा आएगा आपको, ठीक है। और वो डेट्स अपना स्वीटनेस भी नहीं छोड़ेगा और आपको एक कैंडी की फ्लेवर आ जाएगी। और जिसको वैसे भी हीमोग्लोबिन बढ़ानी कोई बीमारी नहीं, वो भी ये डेट्स का इलाज कर सकता है। तो एक फॉर्मूला मैंने बता दिया, मैं इतनी चटोरी हूँ ना कि मैं <laughs> मेरे को, लेकिन ये आपको सुबह ही करना है, दिन भर नहीं करना कि आज सुबह खाना भूल गए दोपहर में खा रहे, नहीं, वो फर्स्ट मील होना चाहिए, विथ सलाइवा होना चाहिए, ठीक है। डायबिटिक पर्सन एवरी, मतलब हमेशा, मतलब every time they are asking ma'am पहले थायरोक्सिन लेना है कि पहले आपका सलाइवा के साथ अगर लेना है तो पहले मेरा ही लेना होगा ना। थायरोक्सिन कभी आपको मेंशन नहीं करता है हैव विथ सलाइवा, ब्रश करके लेने के लिए कहता है, ठीक है ना। तो फर्स्ट मेरा लो, अगर आपको Thyroid है तो थायरोक्सिन अगर ले रहे हो तो सेकंड थायरोक्सिन आपको लेना। आप ये क्वेश्चन करते हो तो मैं उसको क्लियर करती जा रही हूँ, क्योंकि मैंने diabetes और Thyroid दोनों को लेके चलूंगी ताकि जिसको दोनों की प्रॉब्लम है, क्योंकि मोस्टली ऐसा होता ही है, और आप अगर सिर्फ diabetes में है तो ये बड़ा खतरा होता है कि आप कब Thyroid की ओर मुड़ जाओगे ना, मालूम नहीं है। तो अगर आप diabetes में भी तो बीच बीच में नारियल तेल में ले लीजिए कि आप Thyroid की ओर ना मुड़े, ठीक है। ये एक आपका सिंपल सा उपाय बता दिया मैंने, ठीक है। इसके बाद आते हैं कि रेसिपी पे, ठीक है। आपने हमेशा सुना होगा कि आंवला खाना चाहिए, उसमें diabetes में खाना चाहिए, कैसे? पाउडर मत लो बाबू, मैंने एक video बनाई है उसमें मैंने पाउडर बताया, वो बहुत आसान उपाय होता है। लेकिन इस छः पाँच साल में, पाँच साल पहले वो मैंने बताई थी, पाँच साल में अपने पर्सनल पेशेंट के अंदर एक चीज़ देखा है, जिसको सिट्रिक एलर्जी होती है ना, उसको गैस होने लगता है और ब्लोटिंग होने लगती है और वही आंवला रिएक्ट करने लगता है, ठीक है। तो मैंने फॉर्मूला चेंज करते करते अपने पेशेंट के ऊपर ही एक चीज़ देखा जो मैं आपको हमेशा बताती हूँ, लुक वार्म वाटर में आंवला ताज़ा लीजिए, दो तीन आंवला काट करके उसके आंवले के साथ अदरक काट लीजिए, और अगर आपको डालना है तो एकदम जरा सा जामुन का पाउडर डालना है, एकदम जरा सा। मान लो आपने कटा हुआ आंवला 50 ग्राम लिया है और और अदरक 25 ग्राम लिया है तो जामुन का पाउडर आधा टीस्पून होना चाहिए और तुलसी का पाउडर आधा टीस्पून होना चाहिए, ठीक है। हम आपको वो बता रहे हैं जिसमें आपको सिट्रिक एलर्जी हिट भी ना करे और रेगुलर जब आप खाएं ना तो आपको उससे बहुत फ़ायदा हो। दालचीनी का पाउडर आपको वो होना चाहिए, क्या कहते हैं, एक टीस्पून होना चाहिए। लेकिन हम आपको फिर बोलेंगे, जब पानी गर्म कर रहे हो ना तो उसमें देसी दालचीनी होती है ना, जो बदसूरत सी होती है लेकिन बड़ी मीठी और खूबसूरत खूबसूरत स्मेल आती है, उसमें ऑयल भी होता है दालचीनी का। अगर वो उबाल के लेते हैं तो वो ज़्यादा बेनिफिशियल उपाय है रादर देना पाउडर मिलाए अपनी चटनी में, जो रेसिपी मैं आपको बता रही हूँ, ठीक है ना। वो करेंगे तो ज़्यादा। अब रेसिपी पे आते हैं कैसे करना यह है, 50 ग्राम कटा हुआ विदाउट सीड आंवला लेना है, उसमें 25 ग्राम अदरक लेना है, ठीक है। अगर आपको पाइल्स है तब भी वो कच्चा अदरक आपको नुकसान नहीं करने वाला। मैं सब बीमारी को लेके चल रही हूँ क्योंकि नीचे क्वेश्चन मैम मुझे ये है तो मैं क्या करूँ, ठीक है, इसलिए मैं साथ साथ में बता रही हूँ, ठीक है। अगर आपको पाइल्स है तो कच्चे अदरक से आपको प्रॉब्लम नहीं है, ठीक है। उसके बाद आप उस उसमें जामुन का पाउडर लेकर रखें, लेकिन थोड़ा डालें, आधा टीस्पून आप जामुन का पाउडर डालें, आधा टीस्पून आप तुलसी का पाउडर डालें। लेकिन अगर आपको कच्चा तुलसी मिलता है तो बहुत अच्छा है कि आप एक टहनी लें जिसमें इतनी बड़ी पत्तियां दस बीस हो, उससे ज़्यादा ना डालें, ठीक है। अगर आपको पाइल्स है तो आप तुलसी कम डालें, बिल्कुल स्किप ना करें उसको, ठीक है। हो गया ये। अब अगर आप दालचीनी के पाउडर पे ही जाना चाहते हैं तो एक टीस्पून उसमें पाउडर मिला के पेस्ट बना करके छोटे छोटे क्यूब में फ्रीजर में रख दें। जो छोटा वाला बर्फ़ जमता है ना, छोटा वाला होता है जिसका 10 ग्राम या 15 ग्राम का बर्फ़ होता है, उसमें जमा लें फ्रिज फ्रीजर में, ठीक है। लेकिन जो मैं बोलने जा रही हूँ, जब हम पानी उबालेंगे ज़्यादा बेस्ट रिजल्ट के लिए, जब हम पानी उबालेंगे तो अगर इतना बड़ा स्टिक ना धोकर हम दालचीनी का उसमें डाल देना तो वो हमको ज़्यादा फायदा करेगा रादर देन पाउडर मिला हुआ। तो आप ये देख लो कि आपको पाउडर मिलाना है, हमको फ्लेक्सिबल उपाय बता रहे हैं, पाउडर मिलाना है और आपको वो करना है, क्या कहते हैं, दालचीनी लेना, इन दोनों में से आप चुन लेना, ठीक है। दालचीनी वो स्टिक आपकी वन वीक चलेगी, वन वीक उसको धो के रख देना, उसी को उबाल सकते हैं। वन कप पानी लेना है, मतलब वन कप पानी इन द सेंस 200 ml, उसको बॉईल करो, उसमें वो जो क्यूब आपने जमाई है या ताज़ा चटनी है वो वन भर करके डेढ़ टीस्पून डालना है। डेढ़ टीस्पून का वजन मेरे ख्याल से पंद्रह ग्राम का करीब होगा, पंद्रह से बीस ग्राम आएगा क्योंकि वो गीला है, ठीक है। उसको डालना है, उबालना नहीं है, गैस बंद कर दो, ठीक है। उस पानी को लुकवार्म होने दो, तुरंत मत पियो, कप में निकाल लो आप, लेकिन लुकवार्म होने दो, उसके बाद पियो, गर्म नहीं पीना है, ठीक है। ये आपको डेली करना है, ठीक है, ये आपको रोज करना है बिफोर ब्रेकफास्ट।
ठीक है, एक निहार मुंह बताया है कि उठते साथ सलाइवा के, लेकिन आप ब्रेकफास्ट से पहले भी तो एक समय बचता है ऑफिस से पहले, उसमें करना है, ठीक है, और बिफोर स्लीप रात में करना है, ठीक है। अब आपको ट्राइग्लिसराइड की प्रॉब्लम है और Thyroid भी है, ठीक है, तो अगर ऐसा है तो Thyroid है तो उसमें नारियल तेल भी डाल सकते हो और घी भी डाल सकते हो। अगर सिर्फ और अगर ट्राइग्लिसराइड की भी प्रॉब्लम है तो उसमें एक टीस्पून नारियल तेल डाल सकते हो उस गर्म उसमें सूप जो बनाया है पीने के लिए, और या तो वन टीस्पून देसी घी डाल सकते हो। उससे आपकी triglyceride plus diabetes plus thyroid सबको मिला मुलू के, मैं ऐसा बता रही हूँ जिससे कि आप एक समेटा हुआ उपाय कर सकें। पहले मैं एक एक चीज के लिए बताती थी, अब मैं वो बता रही हूँ। अब इस ड्रिंक जो मैंने आपको बताई है, इस ड्रिंक से फायदा क्या है? अच्छा, इसका जो नोट्स बनाते हैं और बहुत सारे सब यूट्यूबर हैं जो मेरे अपडेट्स डालते हो कि आपको फायदा हुआ, आपको फायदा हुआ, प्लीज आप नोट्स बनाए वो पब्लिक को मत दिखाओ ना, वो मेरा video है ना, आप उनको प्रवोक करोगे वो नोट्स बनाए, वो video देखे। बी प्रोफेशनल, हम एक प्लेटफॉर्म पे हैं, आप नोट्स बना बना के लोगों को बांट रहे हो, वो मत करो। आप फार्मूला थोड़ी मेरा दे सकते हो किसी को, आप अपडेट दे सकते हो। कोई भी यूट्यूबर मेरा अपडेट दे सकता है कि हाँ मैंने उनका ये चीज़ फ़ायदा हुआ, ये फ़ायदा हुआ, अच्छी बात है, मैं देखती हूँ कई लोग का। लेकिन आप डायरी में नोट्स बना बना करके आप रेसिपी मत बांटिए, वो गलत है, अनइथिकल है। वो मेरे नोट्स है, मुझे अचानक याद आ गया मैं नोट्स बोलूँ, मैं आए दिन किसी न किसी को नोट्स बांटते हुए देखती हूँ, वो गलत चीज़ है, वो आप मत कीजिए। आप नोट्स नहीं बांट सकते और इसी चक्कर में आपका वो चैनल का video डाउन हो जाता है क्योंकि मैं कॉपीराइट क्लेम कर देती हूँ, ठीक है। नोट्स मत बांटिए, आप बताइए कि आपने ये पिया है, आपको ये फ़ायदा है, ये आपने नोट्स बनाई है, उनको भी नोट्स बनाना चाहिए, लेकिन आप रेसिपी नहीं दे सकते उनको, वो रेसिपी मेरी, ठीक है। समझिए इस चीज़ को, एथिकल काम कीजिए, बस रिक्वेस्ट है, ठीक है। तो मैं ये जो बता रही हूँ, ये जो ड्रिंक है, ये आपके हेयर पे भी काम करता है, क्योंकि आंवला का इंटेक, इंटेक है, सिट्रिक एलर्जी नहीं हो रही है। आंवला जो है, आंवला और जामुन आपको प्रोटीन मेटाबॉलिक रेट बढ़ाती है, लेकिन सिट्रिक एलर्जी देने में वो आगे रहती है, लेकिन यही सिट्रिक एलर्जी ठीक भी करती है। कैसे लेते हो उस पर डिपेंड करता है। तो आंवला को अगर हल्का लुकवॉर्म में, गर्म में डाल दिया तो वो आधा किल ऐसे ही हो गया, लुकवॉर्म में आप पी लो। जो मैंने नींबू के फॉर्मूले में बताया था, नींबू कैसे खा सकते हो, बेनिफिट होगा, इसी चैनल पर Dr Shalini लेमन लिखोगे तो आ जाएगा, ठीक है। तो उसको आप देख सकते हैं, ठीक है। तो उस तरह से आप अगर इसको लेंगे तो आपकी स्किन भी अच्छी होगी, आपके सर्दी में हेयर भी अच्छे होंगे और सब चीज़ में फायदा होगा। चलो ये रूल बताया, अब नेक्स्ट पे आते हैं। आपको ये चार बता दिया मैंने, पांचवा बता रही हूँ मैं, प्रोटीन डाइट को ज़्यादा फॉलो करो और उस पर ज़्यादा जाओ, ठीक है। और कार्ब अगर आपको लेना है तो मैंने एक बताया था, वो video देखिए, आलू, डायबिटिक पर्सन आलू कैसे खा सकते हैं, वो video जरूर देखो। अगर आपको diabetes है तो आलू कैसे खा सकते हो देखो और अपने लाइफ में उसको ऐड करो। हर चीज़ परहेज से नहीं होती।
आपको कार्ब क्रेविंग होती है, ठीक है ना, कार्ब क्रेविंग सबको होती है, डायबिटिक को आलू मना कर देते हैं, लेकिन आप उस वीडियो को देखिए कि diabetes पर्सन, आप लिखिए diabetes एंड पोटैटो लिखिए या आलू लिखिए, आ जाएगा वो, Dr Shalini आ जाएगा वो वीडियो, ठीक है। उसको देखो, उसको फॉलो करो, मजा आएगा लाइफ में। लेकिन बाकी जो, जो भी आपके शुगर को, ग्लूकोज को स्पाइक करती है, उन सब चीज़ों से दूर रहिए, ठीक है। कुछ ही दिन की बात है, मैं 45 टू 60 डेज की बात कर रही हूँ, अब तो उम्र भर से परहेज कर रहे हैं ना, मैं तो इतनी ही की बात कर रही हूँ, मैं नहीं कह रही हूँ लाइफ टाइम आपको क्या करना है, हम शॉर्ट टर्म उपाय बता रहे हैं कि जिससे आपको मजा आए। आप ऑलरेडी सुबह डेट खा रहे हैं, अरे मैं तो गन्ने के रस से diabetes ठीक कर चुकी हूँ, लेकिन वो फॉर्मूला वो ऑब्जर्वेशन वाला है, इसीलिए अगर मुझे दिखेगा विदाउट ऑब्जर्वेशन हो सकता है तो वो भी मैं कभी बताऊंगी, लेकिन जो मेरे पेशेंट होते हैं उनको ऑब्जर्व करती हूँ, आज तुम्हारा शुगर कितना, आज कितना, ठीक है। जो चीज़ आपका दुश्मन होता है ना वही आपका दोस्त होता है, बस ट्रिक मालूम होना चाहिए कि अपना काम उससे कैसे निकलवाना है। वही मैं करती रहती हूँ कि जो तुम्हें नुकसान करता है, जैसे कि ब्लोटिंग हमें नुकसान करता है, पर उसी से सुंदर होना मैंने बता दिया, ठीक है ना। वो जो बताया था एक रात में कैसे चमकदार और गोरे हुए, बताई थी ना मैंने। तो मैं इस पर जरा काम करती हूँ कि दुश्मन से कैसे निकाल ले, तो ये सब दुश्मन है ना, तो आलू भी diabetes का दुश्मन है, वो video जाके देखो, और कार्ब से दूर रहो और आलू को ऐड करो अपने लाइफ में, ठीक है। प्रोटीन को ऐड करो, हाई प्रोटीन, कॉम्प्लेक्स की बात नहीं कर रही, कॉम्प्लेक्स में सारे दाल आते हैं, पल्सेस आते हैं, ये सब आते हैं। जो वेजी हैं उनके लिए वो बसता है, टुफू बसता है और पनीर बसती है और सोयाबीन बसता है। लेकिन लड़के अगर डायबिटिक हैं तो सोयाबीन बरी नहीं खा सकते हैं, because उनका एस्ट्रोजन लेवल का प्रॉब्लम हो जाएगा। जो सोयाबीन बरी होती है वो डायरेक्ट सोयाबीन के आटे से बनती है, जिसमें चोकर वोकर सब रहता है, तो आप उससे थोड़ा दूर रहिए। थोड़ा बहुत खा सकते हैं, नहीं महीने में आपने 200 ग्राम खा लिया तो वो नुकसान करेगा थोड़ा थोड़ा करके। रेगुलर बेसिस पे जैसे चाइनीज़, कोरियन, जापानीज करते हैं वो आप नहीं खा सकते, ठीक है। तो वो सोयाबीन बरी नहीं खाते। टूफू को रेगुलर रख सकते हैं, उसमें एस्ट्रोजन प्रॉब्लम नहीं होती है, वो एकदम डिटॉक्स प्रोसेस है, सोया सोयाबीन दाने का एकदम लीन प्रोटीन है, तो वो आप खा सकते हो, चाहे मेल हो या फीमेल हो, उसमें हार्मोनल का प्रॉब्लम नहीं है। चाहे इंटरनेट पे आप जितना भी पढ़िए, हमने बहुत सारे मेल पेशेंट पे देख लिया कि ऐसी कोई प्रॉब्लम नहीं। और मेरे दांत में कुछ फंसा जो मुझे बहुत डिस्ट्रैक्ट कर रहा है, एक मिनट रुक जाओ, रिलीफ पाई <laughs> ठीक है। तो आप लीन प्रोटीन में जो वेज है, बेसन पे जा सकते हैं, बेसन की कढ़ी पे जा सकते हैं, Thyroid और डायबिटिक दोनों के लिए अच्छा होता है। गट्टे की कढ़ी पे जा सकते हो और पनीर पे जा सकते हो, और टुफू के वेराइटीज़ ऑफ वो होते हैं, वो अपने आप में एक न्यूट्रल टेस्ट होता है टुफू का, तो उसको तलना जरूरी होता है। लेकिन उसके बाद आप टुफू का भी video देखो, हाल फिलहाल में डाला है सोयाबीन का, तो उसको देखो, सबको देखो, नोट्स बनाओ, नोट्स बनाओ, इट इज़ वेरी इंपॉर्टेंट, ठीक है। देन हम आगे आते हैं जो नॉन वेजिटेरियन है, गो फॉर फिश, लीन पे जाते हैं। और आपको एक बात बताते हैं, डॉक्टर्स मोस्टली मना करते हैं मटन खाना, red meat very strong for you. अगर आपने उसका नारियल पानी में बनाया, एक बूंद भी उसमें पानी ना डाल के सिर्फ नारियल पानी डाल लिए, वही मटन आपके लिए इतना अच्छा होता है, आपके प्रोटीन मेटाबॉलिक रेट को भी बढ़ा। मैं मटन की बात कर रही हूँ, क्या बोलते हैं उसको, मटन को और क्या बोलते हैं, लैम, ठीक है, उसकी बात कर रही हूँ, ठीक है। लेकिन वो आपके हेल्थ को तभी सूट कर, क्योंकि इंटेस्टाइन पे बहुत हैवी होता है। और, और अभी सोलर इक्लिप के बाद स्कॉर्पियन, लियो और जेमिनाइन को अल्सर की प्रॉब्लम बहुत ज़्यादा आ रही है और आ, कई लोगों के कैंसर के, कोलोन कैंसर के चांसेस है, ये मैं पहले भी बता चुकी थी। और इस साल जेमिनाइन और स्कॉर्पियन और सेजिटेरियस और एरीज और लियो, ठीक है, इनके पे जेमिनाइन फायर साइन है। बाकी जितने भी किसी भी तरह से सन मून राइजिंग, किसी भी तरह से अगर आप फायर साइन हो ना, तो कोलोन के वो अल्सर होने का, एसिडिटी, हार्ट बर्न होने के चांसेस ये सोलर इक्लिप के बाद, दिसंबर के सोलर इक्लिप के बाद फिर से बढ़ गए हैं और आगे के छः महीने रहेंगे। और जैसे ही आगे के छः महीने खत्म हो जाएगा तो दस जून को फिर सोलर इक्लिप आ रहा है, तो बच के रहिएगा। जेमिनाइन का इसी साल तक था तो उसको उतना टेंशन लेने की जरूरत नहीं है, वो फायर साइन, ठीक है, किसी भी तरह से सन मून राइजिंग। तो आपको अगर ये हो रहा है तो आपके लिए बहुत ज़रूरी है प्रोबायोटिक, जो मैंने अचार बताई थी वो प्रोबायोटिक का कोई भी फॉर्म, केफिर, कंबूचा, जितने भी प्रोबायोटिक दुनिया में आते हैं, कैप्सूल्स, माइक्रोबायो वो सॉरी लैक्टोबैसिलस, दही का डिफरेंट फॉर्म, ये सब बहुत इंपॉर्टेंट है। दही का वीडियो देखिए, उसमें से प्रोबायोटिक कैसे निकालते हैं वो देखिए, ठीक है, कांजी, जितनी भी चीज़ें, ठीक है। तो ये मैंने एक्स्ट्रा आपको बता दिया है कि इस चीज़ से अब अपना कुंडली मत बताने लगना, मैं ज्योतिष नहीं हूँ, ठीक है। मैं मैं क्या कहते हैं एस्ट्रो मेडिसिन पढ़ा हुआ, तो मैं अपने पेशेंट का कुंडली देख करके भी उसका ट्रीटमेंट करती हूँ कि क्या क्या चीज़ में उसकी प्रॉब्लम है, ग्रह कहाँ पर, तो उसका कौन सा बॉडी का पार्ट गर्म होगा, कौन सा बॉडी का पार्ट गर्म होगा, कौन सा बॉडी का पार्ट ठंडा होगा, कब ठीक होगा, कौन सा चल रहा है इसका। तो ये सब मेरा काम है, ये मेरा स्टडी का हिस्सा है। मैंने एस्ट्रो मेडिसिन ही किया था, नेचुरोपैथी में भी एस्ट्रो मेडिसिन एक सब्जेक्ट होता है कि उस उसके सपोर्ट से आप बताते हैं। तो इसलिए जो पर्सनल पेशेंट होते हैं उनका पूरा क्या कहते हैं इतिहास छानने के बाद हमें पता चलता है कि उसको उसको ट्रीटमेंट कैसे देना है, ठीक है ना, गेटिंग माई पॉइंट. तो उसमें मत जाना कि मेरे बेटे का ये चल रहा है तो हमको बता दीजिए, कम्युनिटी में प्लीज़ हमको ट्रोल मत कीजिए, प्लीज़ समझिए हम ज्योतिष नहीं, हम कुछ और हैं, ठीक है, ठीक है। हमने जो जितना जितना आइडिया लग रहा है बता रहे हैं, बाकी हम स्पिरिचुअल चैनल पर ये सब काम करते हैं कि तो ये ग्रह आइए तुम्हारे तो ये ये ट्रीटमेंट कर लो ऐसे, ठीक है, तो इसीलिए। लेकिन वहां पर जाकर के आप बीमारी का इलाज नहीं पूछ सकते स्पिरिचुअल जगह, ठीक है। तो हमने आपको बता दिया Diabetes का प्रोटीन को बढ़ाइए। जो लोग नॉन वेजिटेरियन है, गो फॉर एग, एग में एक योक के साथ खाइए, लेकिन अगर ब्लड ग्रुप बी है तो आप अंडा खाने की कोशिश मत कीजिए। अंडा खाने की कोशिश में आप बहुत सारी बीमारियों को जन्म लेंगे क्योंकि आपको सूट नहीं करता है। और आप ये जानते हैं, और मैं आपसे बहुत बार एविडेंस ले चुकी हूँ कि आप ब्लड ग्रुप बी है, आपको एग नहीं सूट करेगा। पर अगर आप ब्लड ग्रुप बी है तो आपके लिए फिश और मटन तो बहुत अच्छा है, ठीक है, तो आप वो खाइए। चिकन एक सर्वाइवल मोड होता है। चिकन अगर आप खा रहे हैं तो आपके बॉडी में प्रोटीन जा रहा है, लेकिन बहुत मजा वाला प्रोटीन नहीं जाता है। पर अगर आप मच्छी खा रहे हैं विदाउट स्किन, तो बहुत मजा वाला प्रोटीन जाता है। लेकिन मच्छी का स्किन खाओगे तो बाल और स्किन अच्छे हो जाएंगे, क्योंकि कोलेजन बहुत होती है। हमसे नहीं खाया जाता, हमको घिन आती है उसके स्किन से, तो हम निकाल के फेंक देते हैं। हम कम बाल किसी और से अच्छा कर लेंगे, हम स्किन नहीं खाएंगे, ठीक है। तो लेकिन अगर आप खा लो, मतलब आपको किसी किसी को बहुत पसंद आता है, तो आपको ये फ़ायदा ज़रूर होगा, ठीक है। ये चीज़ सब चीज़ों को गौर करो। मेरा नेक्स्ट video जो है वो ये है कि ग्रीन कैसे खाएं, ग्रीन वेजिटेबल, क्योंकि बहुत मोस्ट वांटेड बन गया, जैसे ही दो दिन पहले की video बनाई कि ग्रीन जो भी चीज़ खाते हैं ना, जो पब्लिक में होता है, इसमें प्रोटीन है, इसमें ये है वो है, उसके ऊपरी सतह पे खनिज बहुत होता है, तो सेम टाइम आपको बॉडी में इतना खनिज हो जाता है कि आप बीमार रहने लगते हैं। और अंदर की बॉडी जो वो ग्रीन के अंदर की विटामिन मिनरल है वो खनिज ब्लॉक कर देता है आपके इंटेस्टाइन को, तो वो खनिज एब्जॉर्ब नहीं कर पाते हैं, तो आपको और दूसरी बीमारियाँ हो जाती है और उस ग्रीन का फ़ायदा नहीं होता। और ग्रीन का क्रेज़ है पूरे वर्ल्ड में और ग्रीन खाना भी चाहिए, तो कैसे ग्रीन खाए वो मैं आपको बताऊंगी, ठीक है, नेक्स्ट video में। आज के लिए इतना ही, बाकी मैं इतनी सुंदर हूँ, मैं क्या करूँ, ठीक है। तो आप मुझे इंस्टाग्राम पे ये बताएंगे कि आपको, आप इस video से कितना रिलेट कर रहे हैं, मेरा रिसर्च है उसके पीछे का साइंस कैसा लग रहा है आपको। मुझे पता है कि आपको मेरी हर video अच्छी लगती है, पर फिर भी बताइए, मोटिवेशन मिलता है। लाइक जरूर करो मेरे video को, नोट्स जरूर बनाओ, शेयर करो लोगों को। और जितने भी यूट्यूबर हैं मेरे लिए जो बनाते हैं रिव्यू video की मैम के इससे ये ठीक हो गया, प्लीज़ मेरी रेसिपी मत शेयर करो, हम्बल रिक्वेस्ट है, समझो इस बात को। सबको अपने अपने लेवल पे काम करने दो। आप किसी के, किसी का काम खराब करके उसका प्रोडक्ट छीन करके आप किसी की मदद नहीं कर रहे, समझो। रेसिपी तो मेरे पास है ही ना, मेरी इन्वेंशन है ना, तो अगर आप बता भी रहे तो आप बोल दो रेसिपी उनके video पे देख लो। आप मेरे ही बारे में बात करो, ऐसा थोड़ी कि आप वहाँ पर मेरे बारे में बात करो तो अगर आप बता दोगे उनके यहाँ रेसिपी देख लो तो आप मुझे प्रमोट कर रहे होगे। सोच के देखो, आप तो मेरा ही नाम ले रहे हैं ना, और कौन कौन हो मुझे पता नहीं, अपने मन से मेरा नाम ले रहे हो ना, तो समझो मेरे, मेरे चीज़ों को शेयर इस तरह से मत करो, मेरे नोट्स है ना। बाकी फील फ्री टू से कि आपको क्या क्या फ़ायदा हुआ, लेकिन अगर आप नुकसान बताओगे तो ये लॉ होता है कि आप पूरा प्रूफ कीजिए डॉक्टर के साथ कि मेरे चीज़ से हुआ। ये नुकसान अगर बताओगे तो मैं पीछे पड़ूंगी कि लॉस हुआ तो किस डॉक्टर ने बोला कि यही खा, इसका खाया इसलिए हुआ, पूरा डॉक्यूमेंट्स टेस्ट सब चाहिए होगा, समझ रहे हो। अगर लॉस बता रहे हैं तो आपको लीगली प्रूफ करना पड़ेगा कि ये ये डॉक्यूमेंट में लिखा है कि ये खा के हो गया। और हम नेचुरोपैथ है तो हम घरेलू उपाय बताते हैं, हमको आपको अलग से कोई चीज़ एलियन चीज़ नहीं बता, मंगल ग्रह से तोड़ के ला और खा ले, आपके घर में ऑलरेडी है, बस रूल्स बता रहे, ठीक है ना। तो ये सब करो और diabetes का मुझे बड़ा मजा आएगा जब आप आज से फोर्टी डेज, ज़्यादा दिन नहीं है, फोर्टी फाइव डेज ये रहा, फरवरी में हो जाएगा, करो और मुझे बताओ। Thyroid का भी बोला, करो और मुझे बताओ, मुझे अच्छा लगेगा, मेरे चीज़ों सब चेंज होंगे, मज़ा आएगा कि सब ठीक हो रहे हैं, ठीक है ना। उसको करो, फॉलो करो, फॉलो करो, फॉलो करो, फॉलो करो, आप फॉलो करो, पड़ोसी को दे दो जिसको है वो फॉलो करेगा। और मैंने तो यहाँ पे बहुत सारा उपाय बता दिया। अच्छा, उस जूस से ना वेट कंट्रोल भी होता है, जिसकी भी वो एक्स्ट्रा पानी रहेगी ना, उसके बॉडी से पानी वो ब्लोटिंग सिस्टम हटाता है, पर हंड्रेड परसेंट ब्लोटिंग सिस्टम को खत्म मत करना, पर सुंदर नहीं लगोगे बाबू। दूसरी बात, हमेशा डिहाइड्रेशन की प्रॉब्लम हो जाएगी और फ्रिकी स्किन हो जाएगी। ब्लोटिंग इज़ वेरी इंपॉर्टेंट। हम लोग लड़की हैं, सुंदर लगना बहुत जरूरी, चमकेगा नहीं चेहरा। तो ब्लोटिंग ही एक सर्वाइवल मोड ऊपर वाले ने हमें दी थी, ठीक है ना, उसको पूरा नहीं खत्म करना, उतना करना जितने में सार फीचर है, ठीक है। जैसा ही आपको लगता है कि आपकी स्किन पे एकदम केचली निकल रही है, तुरंत झटझट आफ्टर सेवन फ्रूट खा लो कि ब्लोट हो जाओ, ठीक है ना। Bloat is very important, bloating होना भी, ब्लोटिंग सर्वाइवल चीज है। जब तुम डिहाइड्रेट करते हो तुमको पता नहीं होता, तुम प्यास लगी चल थोड़ी देर में पानी पी लेंगे, ब्लोटिंग तुमको हेल्प करता है, पानी पीने से पी लेता है, ऐसा मत करो, ठीक है। तो पूरा अगर आपको इतना स्किन ड्राई लगने लगे, हर जगह फटने लगे, जैसे सर्दी के दिन में होता है आपकी बॉडी डिहाइड्रेट होती है, आपको ऐसा दिखने लगे तो करो बदमाशी। जैसे कि जब मेरा 52 केजी वजन होता है ना, तो मेरे चीक बोन बहुत हाईलाइट हो जाते हैं, गड्ढे से दिखने लगते हैं, गंदे हैं, खूब खाना खा लेते हैं और जल्दी जल्दी वजन बढ़ा लेते हैं कि हम एवरेज में रहेंगे, 55 से 52 के बीच में रहेंगे। लेकिन अगर 55 में हम बदसूरत दिखेंगे तो इतने पतले रह के, 52 में 52 में बदसूरत लगेंगे तो इतने पतले रह के भी क्या करें। तो जैसे ही हमको लगता है कि हम खराब दिख रहे हैं, हम फटाफट से, लेकिन जो हम खाते हैं वो जंक चीजें नहीं खाते, मतलब हेल्दी चीजें ज़्यादा कोशिश करते हैं, जैसे ड्राई फ्रूट्स खा लिया, ज़्यादा जो अपनी आइसक्रीम बना रही खा लिया, मतलब दाल चावल सब्जी ढेर सारी खा लिया, मटन चिकन के साथ राइस खा लिया, ये सब चीज़ें। गेटिंग माई पॉइंट कि वजन बढ़े, बहुत ढेर फ्रूट खा लिया, समझ रहे हो, खूब फल खा लिया, तो खूब वजन बढ़ाने का कि हाँ हमको वजन बढ़ाना है तो बढ़ जाती है। फिर जब देखते हैं अरे ये 55 से ऊपर भाग रही है, 56 57 होने लगी, फिर कंट्रोल डाइट में आ जाता है, नीचे आ जाता है 54। ऐसे करते रहना पड़ेगा उम्र भर। आप कहोगे कि आपने अचीव कर लिया है गोल, वो वहीं रुकेगा, ऐसा नहीं होगा। Always you have to play with your weight. See yourself, if you are looking very ugly just change your look. मेरे साथ क्या होता है, मैं किसी भी समय तो हाँ ऐसे दिखने लगती हूँ, तो गाल वाल सब हो जाते हैं, फटाफट से उसको चेंज करते हैं। I don't want to look like skeleton. आप मेरा इंस्टाग्राम का फोटो देखो, कई इंस्टाग्राम के फोटो में एकदम चीक बोन ऐसे हाईलाइट हो रहे हैं, मैं तुरंत खा पी के बढ़ा लेती हूँ कि गाल थोड़ा तो फूला रहना चाहिए। If you want to look young girl तो ये सब फूला होना चाहिए ना। तो आप उस ढंग से जिए, अपना अपना नोट्स बनाओगे ना तो आपको आइडिया लगते जाएगा कि Dr Shalini ने क्या बोला, उसको कैसे फॉलो करना, ठीक है। और ऊपर नीचे आपको सेट करनी पड़ेगी खुद से फॉलो। सिर्फ अगर आप मेरा नोट्स बना लेंगे ना, एक डेढ़ साल उसको करते रहोगे, आप अपने डॉक्टर, अपने फैमिली के doctor, try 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 Pushpa try. मैं कितनी सुंदर हूँ, मैं क्या करूँ। हमको 10-20 लड़कों ने कह दिया तुम सुंदर हो और तुम लड़की हो, और क्या चाहिए शादी के लिए।
I am very happy मैं सुंदर हूँ और मैं लड़की हूँ, ठीक है। मैं इतनी सुंदर हूँ, मैं क्या करूँ, ठीक है। तो मेरा रिसर्च और उसके पीछे का साइंस अच्छा लगा हो तो आप लोग ज़रूर लाइक कर लेना। उन लड़कों को तो ये बातें समझ में नहीं आई, बस सुंदरता समझ में आई, ठीक है। ठीक है, लाइक जरूर करना, चैनल को सब्सक्राइब करना अगर मेरा ये क्रेजीनेस आपको समझ में आता है। इफ़ यू आर थिंकिंग नहीं ये चैनल ठीक नहीं लग रहा है, भीड़ मत बढ़ाना, ठीक है। दोनों चीज़ें आपके यहाँ, ठीक है। हम यहाँ मजा भी कराते हैं, हम यहाँ ट्रीटमेंट भी बताते हैं, हम यहाँ हंसते भी, मैं बहुत मस्तीखोर हूँ, मैं बहुत बदमाश हूँ, मैं बहुत अच्छी हूँ, सब एक साथ में, ठीक है। तो इस video को सब्सक्राइब करें, प्लेलिस्ट में जरूर ऐड करके रखो ताकि नोट्स बने, और शेयर करो ताकि बहुत लोगों की मदद हो। तो आज के लिए इतना ही, फिर मिलती हूँ मैं अपने next recipe information skin care या हेयर केयर के साथ। तब तक के लिए बाय। और इतने एक्साइटमेंट में बताना भूल ही गई कि मैं अपने फिर मेरे को उस पर इंस्टाग्राम पे जो ब्राउन एंड वाइट का पेज है वहाँ पर आप लोग बोलोगे diabetes का बनाया तो मुझे क्यों नहीं, मतलब मैम अपने प्रोडक्ट के बारे में बात क्यों नहीं की। तो मैं अपने प्रोडक्ट के बारे में बात करना भूल ही गई एक्साइटमेंट में, इतना एक्साइटमेंट में थी। Diabetes के लिए तीन प्रोडक्ट मेरे बहुत अच्छे हैं, लाइट, One Drop Magic और मैजिकल टी, ठीक है। ये तीनों बहुत अच्छे हैं। ऑल्टरनेट डे लाइट लेना है और आ, मतलब एक दिन लाइट लेना है और एक दिन One Drop Magic लेना है ऐसे। लेकिन अगर आप चाहते हैं कि मैजिकल टी के साथ लेना है तो मैजिकल टी दोनों में ही चलेगा, कि हल्लू वो मैजिकल टी में आपने डाल के ले लिया। लेकिन अगर सर्दी के दिन में आप उसको ब्लोटिंग होती है, ठंड लगता है या कफ हो जाता है तो उसको मस्टर्ड ऑयल सबसे अच्छा होता है। उसके बाद आपका वो होता है, क्या कहते हैं, अरे बादाम का तेल, ठीक है। ये मैं अलग से फिर से शूट करने आई, मैं भूल गई थी एडिटिंग करने समय, देखा रही है तो बोला ही नहीं, तो इसे अलग से ऐड कर रही हूँ। I am so sorry, मैं एक्साइटमेंट में भूल जाती हूँ कई बार, ठीक है। तो ये आपको करना है, ठीक है। और बाकी video डिटेल नीचे ही दी हुई है, तो उसको आप क्लिक करेंगे तो वहाँ पर आपको वो video मिल जाएगी जिसमें कैसे खाएं Sandalwood herbal blend लाइट या Sandalwood herbal blend one drop magic, detail हर बीमारी की दी हुई। Diabetes बहुत लोगों की ठीक हुई है इन तीनों प्रोडक्ट से। तो अगर आप मेरे प्रोडक्ट पे जाना चाहते हैं तो ये एक अच्छा उपाय है। जो घर में अपना इलाज करना चाहता है उसका मैंने पीछे video में पूरा डिटेल बता दिया, वो भी आप कर सकते हैं। दोनों उपाय बता दिया। जो ऐसे देश में रहते हैं जिनको मेरा प्रोडक्ट नहीं मिल रहा उनके लिए भी video बन गई है। जो मेरे प्रोडक्ट को अफोर्ड कर सकते हैं वो वो कर सकते हैं। विंटर में आप मेरे हर प्रोडक्ट खा सकते हैं, सिर्फ सैंडलवुड प्योर ऑयल जो होता है वो आप नहीं खा सकते, तो वो मेरे मार्केट में भी है भी नहीं, क्योंकि नहीं खा सकते तो मैंने डाला नहीं, ठीक है। बाकी प्रोडक्ट आप विंटर में खा सकते हैं, इनफैक्ट सपोर्टिव होगा आपके लिए, ठीक है। और मैजिकल टी मैं बार बार कहती हूँ अपने फैमिली में अगर आप अफोर्ड कर सकते हैं, मनी के हिसाब से अफोर्ड कर सकते हैं, तो आप खुद में और अपने फैमिली में उसकी हैबिट डालिए, हज़ारों बीमारियों से आप बच जाएंगे। आपको एक दिन अपने आप समझ में आएगा कि हमको कोई प्रॉब्लम ही नहीं है, आप बहुत अच्छा फील करेंगे, ठीक है। तो यही बोलने आई थी लास्ट में और मैंने बोल दिया। और कुछ भूल गई हूँ क्या मैं बोलना? नहीं, मैंने बोल दिया, ठीक है। Okay then, bye bye bye.